घर की दरिद्रता दूर करेंगे नमक के 21 उपाय। नंबर एक, नमक के डिब्बे को हमेशा ढक्कन लगाकर रखें। नमक को कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसा करने से घर की लक्ष्मी जा सकती है, सुख शांति भंग हो जाती है। नंबर दो, नमक के बर्तन को उल्टा रखना भी अशुभ माना जाता है, इसलिए बर्तन को कभी भी उल्टा ना रखें। नंबर तीन, नमक को कभी भी किसी को सीधे हाथ से ना दें। ऐसा करने से आपके संबंध खराब हो जाते हैं। नंबर चार, नमक के पात्र को पैर लगाना भी बहुत अशुभ माना गया है, इसलिए नमक या नमक के पात्र को पैर ना लगाएं। नंबर पाँच, रात में नमक खरीद कर लाना भी अशुभ माना जाता है, इसलिए कभी भी रात में नमक नहीं खरीदना चाहिए। नंबर छः, नमक को कभी भी स्टील, लोहे या प्लास्टिक के बर्तन में नहीं रखना चाहिए। ये रोग और शोक दोनों का कारण बनते हैं, इसलिए नमक को हमेशा कांच या मिट्टी के बर्तन में डालकर रखना चाहिए। नंबर सात, हिंदू शास्त्र में नमक को उधार देना भी अशुभ माना जाता है, इसलिए कभी भी भूल कर भी किसी को नमक उधार ना दें और खासकर शाम और रात के समय में मांगने पर भी आप किसी को नमक ना दें। नंबर आठ, सप्ताह में एक दिन घर में पोछा लगाता समय पानी में थोड़ा नमक डालकर पोछा लगाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है और घर में खुशहाली आती है। नंबर नौ, नमक का गिरना भी अच्छा नहीं माना जाता है। इससे चंद्रमा और शुक्र दोनों ग्रह कमजोर होते हैं। अतः कभी भी नमक को रसोई या घर में अन्य जगह बिखरने ना दें। नंबर दस, झूठे हाथों से नमक छूना अशुभ माना जाता है, इसलिए कभी भी नमक के पात्र को झूठे हाथ ना लगाएं। नंबर ग्यारह, यदि आपको या किसी बच्चे को नज़र लग गई है तो सात या ग्यारह बार एक चुटकी नमक उस पर से उतारकर बहते पानी में बहा दें।
ऐसा करने से नज़र उतर जाएगी। नंबर बारह, एक कांच की कटोरी में सेंधा नमक डालें और कटोरी को बाथरूम में रखें। इस उपाय से भी नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। हर महीने कटोरी का नमक बदलकर पुराने नमक को फेंक देना चाहिए। नंबर तेरह, कार्यों में बाधा के लिए एक मुट्ठी पिसा हुआ नमक लेकर शाम को अपने सर के ऊपर से तीन बार घुमाकर उसे दरवाजे के बाहर फेंक दें। ऐसा तीन दिन लगातार करें। यदि लाभ न हो तो नमक को सर के ऊपर वार कर शौचालय में डालकर नल से बहा दें। नंबर चौदह, भोजन पकाते समय भोजन में नमक ना चखें। इससे भोजन की पवित्रता नष्ट होती है और घर में गरीबी आती है। यदि भोजन में नमक हो तो बाद में चक्कर डालें। नंबर पंद्रह, यदि भोजन करते समय आपको दाल या सब्जी में नमक कम लगे तो ऊपर से नमक ना डालें। यदि ज़्यादा ज़रूरत महसूस करें तो काला नमक या काली मिर्च ही भोजन में इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप सफ़ेद नमक का प्रयोग करते हैं तो आपके ऊपर शनि का दुष्प्रभाव शुरू हो जाएगा। नंबर सोलह, धन प्राप्ति और बरकत के लिए नमक को कांच के पात्र में रखें और उसमें चार पांच लौंग डाल दें। इससे घर में पैसा आने लगेगा और धन में बरकत बढ़ेगी और कभी भी घर में धन की कमी नहीं होगी। नंबर सत्रह, यदि आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है तो उसका नमक नहीं खाना चाहिए, परंतु आप उसका मीठा खा सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि हर किसी के घर का नमक कभी नहीं खाना चाहिए।
नंबर अठारह, घर में धन का प्रभाव बनाए रखने के लिए कांच का एक गिलास लेकर उसमें पानी और नमक मिलाकर घर के नेत्र कोण में रख दें और उसके पीछे एक लाल रंग का बल्ब लगा दें। जब भी पानी सूखे तो उस गिलास को साफ करके दोबारा नमक मिलाकर पानी भर दें। नंबर उन्नीस, यदि पति पत्नी में झगड़े या अनबन चल रही है तो किसी भी प्रकार की मानसिक अशांति है तो सेंधा नमक का एक टुकड़ा बाथरूम में रख दें। इससे आपके घर की सुख शांति बढ़ती है। नंबर बीस, नमक हर तरह की गंदगी हटाने वाला रसायन होता है। एक कांच की कटोरी में भरकर बाथरूम में रखें। इस उपाय से आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है और घर में धन संबंधित समस्या भी खत्म होती है। नंबर इक्कीस, यदि आपको मिला जुला वास्तु दोष हो जिसे आप बदल नहीं सकते, मन में भय, चिंता, खिन्नता होने से दोनों हाथों में साबुत नमक भरकर कुछ देर रखें, फिर उसे पानी में बहा दें। नमक को इधर-उधर बिखरने ना दें। नंबर बाईस, अगर कुंडली में चंद्र दोष हो तो सफ़ेद नमक का प्रयोग ना करें। ऐसा करने से आपका चंद्र दोष बढ़ जाता है। सेंधा नमक का ही आप प्रयोग करें अगर आपको चंद्र दोष हो। अगर आप सेंधा नमक का प्रयोग करेंगे तो आपका रक्तचाप सामान्य रहेगा। नंबर तेईस, अगर कुंडली में मंगल कमजोर हो तो सफ़ेद नमक का प्रयोग करें, जिससे आपका मंगल मजबूत हो जाएगा और आपका मंगल ग्रह भी शांत रहेगा। नंबर चौबीस, तंत्र शास्त्र में घर की गरीबी दूर करने और घर में बरकत बढ़ाने के लिए नमक के टोटके बहुत ही कामगार होते हैं और बहुत इनको करने से आपको फायदा मिलता है। नंबर पच्चीस, रात को सोने से पहले पूर्व दिशा में अपने सिरहाने एक गिलास पानी में नमक मिलाकर रखने से आपके कमरे की नकारात्मकता दूर होती है और आपको नींद भी अच्छी आती है और आपके कमरे का वास्तु दोष भी खत्म हो जाता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों।